नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं Educo classes को। आज का Session में मैं बात करने जा रहा हूं पढ़ाई में लड़कियां लड़कों से तेज क्यों होती है। उन सारे कारणों को आज के Session में हम आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे, आखिर लड़कियां पढ़ाई में लड़कों से तेज क्यों होती है। इस Session में जो भी फैक्ट, जो भी बातें बताने जा रहा हूं, उन सारे बातों को Expert और अच्छे प्रोफेसर के जानकारी से, शोध से लिया गया है। खुद से कोई भी कंटेंट इसमें नहीं डाला गया है। इन सारे कंटेंट को एक शोध में पता चला है, उनसे ये वीडियो मैं बनाने की कोशिश किया हूँ। तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहे और पूरी आज की वीडियो को समझने के लिए पूरा वीडियो देखिए आप, और वीडियो पसंद और लाइक आए तो आप दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। बिना डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। शिक्षा के मामलों में लड़कों का खराब प्रदर्शन को लेकर पूर्वी लंदन के एक school में लड़कों की एक खास तरह के एक्सरसाइज करवाई जा रही है। स्ट्रेचिंग से लेकर वोकल एक्सरसाइज तक ये सब शिक्षा से जुड़ी एक पेचीदा समस्या को लेकर हो रहा है। अब सवाल ये है कि ऐसा क्यों है कि लड़कियां औसत पढ़ाई लिखाई में लड़कों से के मुकाबले काफ़ी बेहतर प्रदर्शन करती है। आज के Session में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि लड़के लड़के लड़कियों में फ़र्क, पार्ट वन। लड़के और लड़कियों में फ़र्क बहुत पहले से दिखना शुरू हो जाता है। केजी से ही उनके सामाजिक और व्यवहारिक कौशल में अंतर आ जाता है। मिडिल school तक जाते जाते अंतर और बढ़ जाता है और कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने तक ये अंतर बना रहता है। इसका असर सिर्फ पढ़ाई में ही नहीं, नौकरी पाने में भी दिखता है। अब सवाल ये है कि ऐसा सिर्फ अमेरिका, लंदन जैसे देश में ही होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा सभी जगह है। हर देश में लड़कियां शिक्षा से जुड़ी उपलब्धियों में आगे है। लड़के और लड़कियों के बीच इस अंतर को कैसे समझा जा सकता है? हम बात कर रहे हैं, हैं अपनी क्षमताओं के इस्तेमाल के। परीक्षाओं में हासिल अंक और आईक्यू जैसे पैमाने अपनाते हैं कि अक्लमंदी और योग्यताओं के मामले में लड़के लड़कियां दोनों बराबर हैं, लेकिन फ़र्क पड़ता है कि अच्छे अंक हासिल करने के लिए वे अपने एटीट्यूड यानी समझ का इस्तेमाल कैसे करते हैं। अपनी समझ के इस्तेमाल से आप पढ़ाई लिखाई में कामयाब हो सकते हैं। स्कूलों में इसी क्षमता को तो परखा जाता है।
आप होमवर्क समय पर पूरा करते हैं या नहीं, काम को गंभीरता से करते हैं या नहीं, यही बात न सिर्फ आगे की पढ़ाई में बल्कि नौकरी पाने में भी आपके रवैयों को तय करती है। तो सवाल ये है कि तो क्या लड़के इस अंतर को दूर कर पाते हैं? इसी सवाल को लेकर प्रोफेसर कैलेडियो बुकमैन बताते हैं, जो साइकोलॉजी ओहायो स्टेट के प्रोफेसर हैं। लड़की जब थोड़े मैच्योर्ड यानी परिपक्व होते हैं तो अपने भविष्य और कैरियर को लेकर काफ़ी गंभीर हो जाते हैं। ऐसे तो लड़के आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन वो पढ़ाई के बारे में गंभीरता से नहीं सोचते, क्योंकि उनको लगता है कि उनके दोस्त उनका मजाक बनाएंगे। बहुत सारे दोस्त मर्दानगी के नाम पर पढ़ाई में हतोत्साहित करते हैं। ऐसे लड़के और पिछड़ जाते हैं। लेकिन महत्वपूर्ण सवाल यह है कि लड़के और लड़कियां के व्यवहार में फ़र्क की शुरुआत होती कहाँ से है? स्कूल पहुंचने के बाद या उससे पहले घर पर या फिर जन्म से? इसको समझते हैं पार्ट टू में, दिमाग की बनावट। लिस एलियट का मानना है, जो प्रोफेसर है न्यूरोसाइंस की, जो रोसलिंड फ्रैंकलिन यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, वो कहती हैं अगर कोई नवजात लड़के और नवजात लड़कियों को देखें तो दोनों में कोई खासा फ़र्क नहीं लगेगा। उनके दिमाग और व्यवहार में भी कोई फ़र्क नहीं होता। जन्म के समय लड़के थोड़ी भारी होते हैं और उनका दिमाग और सिर लड़कियों की तुलना में छः प्रतिशत बड़ा होता है, लेकिन समय के साथ दोनों के व्यवहार में फ़र्क बढ़ता चला जाता है। जीवन के दूसरे साल में लड़के लड़कियों की तुलना में ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन ये फ़र्क माँ के गर्भ में पता नहीं चलता। लेकिन आमतौर पर माना जाता है कि लड़के लड़कियां के तुलना में ज़्यादा चंचल होते हैं, लेकिन क्या यह बात सही है? हाँ, लड़के लड़कियां से थोड़े एक्टिव तो होते हैं, लेकिन उतने एक्टिव नहीं जितना लोग मानते हैं। आम लड़कों की तुलना में एक तिहाई लड़कियां शारीरिक रूप से ज़्यादा सक्रिय होती है, लेकिन शोध से मिली जानकारियां कहती है कि शारीरिक सक्रियता बढ़ाने में प्रीनेटल टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की भूमिका होती है। फिर भी हमारा समाज ऐसा है कि लड़कों को तो शारीरिक रूप से ज़्यादा काम करने की प्रेरित करता है, जबकि लड़कियों को टोका जाता है।
माँ के पेट में मेल गोनाड से पैदा होने वाले जिस प्रीनेटल टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की बात कही गई है कि मेल जुड़वा के साथ गर्भ में रही लड़कियां पर प्रीनेटल टेस्टोस्टेरोन का क्या असर होता है, इस शोध में पाया गया है कि सिर्फ उन्हीं लड़कियों को शामिल किया गया जिनकी जुड़वा भाई की जन्म से पहले ही मौत हो गई थी। यह दावा पाया गया कि माँ के गर्भ में भी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के संपर्क में आने के कारण ऐसी लड़कियां काफ़ी हद तक पुरुषों की तरह व्यवहार करती है। वो भी स्कूल में खास प्रदर्शन नहीं कर पाई। हाई स्कूल से पास करने में उन्हें दिक्कत हुई और कॉलेज की पढ़ाई भी बहुत कम ने पूरी की और नौकरी पाने में भी उन्हें दिक्कत हुई। और दो आदमियों का फ़र्क इसलिए भी होता है कि उनके दिमाग की बायोलॉजी यानी बनावट अलग होती है। बहुत कुछ अपने जीवन के अनुभवों से सीखते हैं लड़के या लड़कियां। ये तो साफ है, लोगों में अंतर एक नेचुरल यानी प्राकृतिक कारणों से होता है, लेकिन पढ़ाई लिखाई के मामले में लड़कियां का लड़कों के पीछे छोड़ना पिछले कुछ समय से ही नज़र आ जाता है, आ जा रहा है। जैसे कि ब्रिटेन में 2000 की शुरुआत से ही ऐसा होने लगा है। अगर इसके कारण पर नज़र डालें तो काफ़ी कुछ समझ आता है। Part three, girl power. Professor David Figlio, जो नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी अमेरिका का डीन भी हैं, वो कहते हैं कि ये जेंडर गैप महिलाओं के कारण है, इसलिए क्योंकि अमेरिका, ब्रिटेन और बाकी जगह पे उपलब्ध रिकॉर्ड बताते हैं कि स्कूल में लड़कियां 50 साल पहले भी परीक्षाओं में लड़कों की तुलना में बेहतर करती थी। फ़र्क इतना था कि 50 साल पहले लड़कों को उस शिक्षा हासिल करने की संभावनाएं लड़कियों से बेहतर थी। अब यह हो गया है कि लड़कियों को जब मौका मिला तो प्राइमरी, सेकेंडरी, साथ ही साथ कॉलेज में भी लड़कों को पीछे छोड़ने लगी है। 50 साल पहले लड़कियों को नौकरी मिलने की संभावनाएं सीमित होती थी क्योंकि समाज इसके विरोध में था। अब महिलाओं के सामने कई सारे अपॉर्चुनिटी हैं, इसलिए दुनिया भर की महिलाएं चाहते हैं कि अच्छे से पढ़ाई करके इन अपॉर्चुनिटी को हासिल करें। इसके साथ ही महिलाओं को आज़ादी भी मिली है कि उन्हें बच्चा पैदा करना है या नहीं, और करना है तो कब। अब सवाल ये है तो क्या school का स्तर, सामाजिक पृष्ठभूमि का असर होता है लड़कों और लड़कियों को बेहतर करने में? प्रोफेसर डेविड फिग्लियो कहते हैं कि दोनों अगर भाई बहन एक ही school में गए तो एक जैसा परफॉर्म करेंगे, लेकिन अगर वे थोड़े कम स्तर वाले school में गए तो बहनों का प्रदर्शन भाइयों से काफ़ी अच्छा होगा। school, पड़ोसी, नेबर और फैमिली की इसमें इम्पोर्टेंट रोल होता है। बेहतर सामाजिक स्तर वाले परिवार में भाई अपने बहनों जैसा ही प्रदर्शन करते हैं, लेकिन निचले सामाजिक स्तर वाले परिवारों में भाइयों का प्रदर्शन बहनों की तुलना में खराब हो जाती है। लेकिन जब भाई और बहन का परवरिश एक ही परिवार में हो रही है तो भाइयों का प्रदर्शन बहनों के प्रदर्शन से खराब कैसे हो सकता है? क्योंकि बायोलॉजिकली लड़कियां लड़कों से ज़्यादा मजबूत होती है। खराब परिवेश में लड़कियों, खराब परिवेश का लड़कियों पर कम असर पड़ता है। अब बड़ा सवाल ये है कि अगर लड़के पढ़ाई में पिछड़ रहे हैं तो school को क्या करना चाहिए? इसको समझेंगे हम पार्ट फोर में, पढ़ाने के तरीका। पार्ट फोर, पढ़ाने का तरीका। टेविस्टॉक कॉलेज डेवॉन के असिस्टेंट प्रोफेसर मार्क रॉबर्ट्स कहते हैं कि पढ़ाई में कंपटीशन पर जोर देकर लड़कों का प्रदर्शन नहीं सुधारा जा सकता। ये तरीका उन लोगों के लिए सही है जो अच्छा प्रदर्शन करते हैं, जो अच्छा पढ़ाई में होते हैं, लेकिन जो पहले से दिक्कतों का सामना कर रहे हैं उन्हें प्रेरित किए जा प्रेरित किए जाने की ज़रूरत होती है। हो सकता है बार-बार असफल होने पर पढ़ाई में उनकी रुचि कम हो जाए। अगर आप पढ़ाई में प्रतियोगिता कराएंगे और लड़के उसमें जीतेंगे नहीं तो उनका आत्मविश्वास कम होगा और फिर वे सोचेंगे कि हारने से बेहतर है कोई और रास्ता अपनाया जाए। इसलिए उनकी पढ़ाई में पहले रुचि जगाना चाहिए। पढ़ाई जाने वाली पाठ उनकी रुचि की होनी चाहिए जिसमें वे अपने जीवन का अक्स या भविष्य देख सकें। लेकिन लड़कों के लिए पढ़ाई का मज़ेदार बनाने का मतलब ये नहीं है कि लड़कों का रुचियों की चीज़ ही डाला जाए, जैसे कि क्रिकेट, कार, मोबाइल गेमिंग पर ही फोकस रखा जाए। आगे मार्क रॉबर्ट्स कहते हैं कि आप जो भी पढ़ाएं उसमें आपको शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए। कभी ऐसा नहीं दिखाना चाहिए कि आप पुरुष होकर प्यार पर कविता पढ़ाने में आपको शर्म आ रही है, बल्कि प्यार के अनुभवों को जिक्र करते हुए उन्हें प्यार से समझाना चाहिए। साथ ही जेंडर या मर्दानगी जैसे सब्जेक्ट पर बात होगी तो हमें खुलकर पूरी ईमानदारी से बात करनी चाहिए। चर्चा करें कि एक मर्द और एक औरत होने का क्या मायने होते हैं। क्या कई शोध में पाया गया है कि लड़कों को दिक्कतें आती है सीखने को लेकर उनके रवैयों के कारण। कभी-कभार लड़कों को लगता है कि अगर मैंने सवालों का जवाब दिया तो मेरे दोस्त मजाक उड़ाएंगे, वे मुझे ग्रुप से बाहर तो नहीं कर देंगे। ज़्यादातर ये समस्या आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार से आने वाले बच्चे के साथ होता है, लेकिन कुछ समस्याओं संपन्न परिवार से आने वाले बच्चों में भी ये दिक्कतें आती है। अगर लड़का का प्रदर्शन सुधारना है तो सबसे ज़रूरी है कि हमारा समाज उनके पढ़ाई में पीछे छूटने की गंभीरता को लेना शुरू करे। शिक्षा को लेकर किसी की उपलब्धियां पर ही ध्यान देने की बजाय ये भी देखना चाहिए कि कौन और कहाँ क्यों पिछड़ रहा है। Thank you. आज का वीडियो कैसा लगा आप मुझे बताएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।